ओम गर्ण शिरी महा गड़े शाय नमा राधी राधी दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों पित्रपक्ष शुरू हो गए हैं पित्रपक्ष भादपद महा की पूर्ण मा को शुरू होते हैं और अश्विन मास की अमावस्या तक चलते हैं पित्रपक्ष पूरे सोले दिनों के होते हैं इन दिनों का शास्त्रों में विशेश महत्व बताया गया है पित्रपक्ष को शाथपक्ष, शाथ और कनागत भी कहा जाता है पित्रपक्ष पूर्वचों के प्रतिक शधा और सम्मान के प्रतिक होते हैं इस दोरान किसी भी तरहें के शुपकार, विभा, मुंडन, ग्रह प्रवेश आदे बर्चित रहते हैं. माने तानु साथ पित्र पक्ष अपने पूर्वचों के प्रती शद्धा भाव दिखाने का समय होते हैं. पित्र पक्ष में पित्रों को तरपन और पिंडदान किया जात है. माना जाता है कि शाथ पक्ष में पित्र पित्र लोक से किसी ना किसी रूप में अपने सजणों से मिलने के लिए धरदी पर आते हैं, और सजणों दारा दिये गए भोजन पभाप को ग्रहन कहते हैं. पित्र पक्ष में हमारे पित्र यंवराच की आध्या नुसार माना जाता है जिनके पित्र उनसे प्रसंद नहीं होते, उन्हें पित्र दोश का शाप लगता है। पित्र दोश जिस वेक्ति की जन्म कुंडली में होता है, उसे जीवन भर शंगर्श करना पड़ता है। ऐसे लोगों को सफलता बहुत मुश्किल से मिलती है। जौब और ब्यापार में दिक्कत परिशानी बनी रहती हैं, ऐसे लोगों की टेंशन कभी खत्व नहीं होती, शिक्षा अधूरी रहती है, धन के लिए परिशान रहते हैं, रिष्टे खराब हो जाते हैं, शरीर में कोई गंभीर रोग लग जाता है, बाणी खराब हो जाती ह बुरी संगत के कारण ऐसे लोगों को गंभीर परणाम भुगतने पड़ते हैं, व्यक्ति के मन में नकारात्मक विचार आते हैं, व्यक्ति की उजा गलत कार्यों में व्यर्थ होती हैं, पित्रपक्ष पित्रों को प्रसंद कहने की सबसे खास दिन होते हैं, आज की इस से पित्र देप के कृपा प्राप्त होते हैं पित्रों के कृपा से पित्र दोष से मुक्ति मिलते हैं और चीवन के हच छेतर में सफलता प्राप्त होते हैं बिगड़े काम बनने लगते हैं इस उपाय को आप पित्र पक्ष में किसी भी दिन कर सकते हैं दोस्तों उपाय को सही प्रकाशी करने के लिए, आप हमारे इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाएं तो आएए दोस्तों जानते हैं इस उपाई के बारे में उपाई करने के इने इसनान करके सच्छबस्त धारन करें इसके बाद एक सूखा हुआ नारियल ने सूखा हुआ नारियल जिसे गोला भी कहा जाता है आपको बहले लेना है ध्यान रखें इस उपाई को कहने के लिए जटा वाला नारियल या पानी वाला नारियल दाने नारियल लेने के बाद अब आप अपनी लंबाई के बराबर एक लाल रंग का धागा ने लाल रंग का धागा आप रेशमी या सूती कैसा भी ले सकते हैं जिस धागे में लौकट डाल का गले में धारन किया जाता है वहबी ले सकते हैं या फिर आप लाल रंग का कलाभा भी ले सकते हैं दोस्तों अब इस नार्यल और लाल धागे को आपको बज्रंपली के चर्णों में रखना है, आप इस उपाय को बज्रंपली के मंदिन में जाकर भी कर सकते हैं या फिर अपने घर पर भी कर सकते हैं, बज्रंपली के चर्णों में नार्यल और धागा रखने के बाद आप एक शुद्धिघी का दिया जलाएं और एक सुकंदे धूपती जलाएं अब भगवान श्री गणीश को प्रणाम करें भगवान बिश्टूपा लक्ष्मी जी को प्रणाम करें सीता राम भगवान जी को प्रणाम करें और बश्रंगपली को प्रणाम करें इसके बाद एक पात्र आप सबसे पहले भगवान विश्णूजी के महामंत ओम नमो भगवती वासु देवाई का 21 बार जाप करें। मंत्र है ओम नमो भगवती वासु देवाई। मंत्र का जाप करने के बाद अब आप हन्मान चालिसा का एक बार पाठ करें। आपको हन्मान चालिसा का थोड़े उच्छ स्वन में पाठ करना है यानि कि मन ही मन पाठ ना करें। हन्मान चालिसा का पाठ करने के बाद अब आप पित्र चालिसा का पाठ करें। पित्र चालिसा ना हो तो आप पित्र देव के इस मंत्र का 21 बार जाप करें। मंत्र इस प्रकार है ओम पित्रभ्य नमा ओम पित्रभ्य नमा दोस्तों भगवान विश्णु मा लक्ष्मी जी को शास्तों में पित्र दीप कहा गया है पित्रों की प्रसंता के लिए और पित्रों की आत्मा की शांती के लिए पित्र दोश्री मुक्ति पाने के लिए भगवा जी के बारे में कहा जाता है कि वह चिरन जीवी हैं प्रत्वी पर सत्युग में भी थे और कल्युग में भी प्राच्वान हैं बजरंग बली को संकट मुचन कहा जाता है बजरंग बली अपने भक्तों के सभी संकटों को दूर करते हैं माना जाता है कि बजरंग बली की कृपा से सभी कश्टों, संकटों और दोशों से मुख्टी मिलती है पितर दोश से मुख्टी पाने के लिए बजरंग बली का भी विशिष रूप से पूजन किया जाता है इस तरहें पूजन करने के पश्चात अब आप भगवान शिरी गणिश, भगवान विश्णो, मा लक्ष्मी जी पजरंग बली और पित्र देप को पड़ाम करें और अपने जाने अंजाने में की गई सभी कलतियों की शमा मांगे पित्र दोश से मुक्ति की प्रात्ना करें पित्रों की प्रशंता आत्मा की शान्ती और मुक्ति की प्रात्ना करें प्रात्ना करने के पश्चात आपने पजरंग बली के चर्णों में जो नारियल रखा है अब आप उस नारियल को लुठाएं और चाकू से उस नारियल का उपर का हिस्सा काट दे महिलाएं नारियल को सेंग ना काटे आप अपने घर में ही किसी पुरुशिया बच्चे से नारियल को कटवा ले अगर घर में ऐसे किसी से ना कटवा सके तो आप जब नारियल खरीद कर ले के आएं, तो दुकानदा से ही नारियल को कटवा कर ले कर आएं फिर उसे पूजन में रखें नारियल को उपर से काटने के बाद आपने भगवान जी को जो शक्कर का भोग लगाया है अब इस पूरी शक्कर को आप नारियल में भर दें इसलिए आपको इतनी शक्कर लेने हैं कि उससे पूरा नारियल भर जाए नारियल में शक्कर भरने के बाद आप नारियल पर उसका काटा हुआ हिस्सा लगा दें और इसके बाद लाल रंका जो आपने धागा बर्जनपली के चर्णों में रखा था अब उस धागे से आप नारियल को बांग दें यानि कि कटा हुआ हिस्सा आपको धागे से नारियल पर बांग देना है नारियल बानने के बाद अब आप इस नारियल को पीपल ब्रक्ष पर ले जाएं दोस्तों पीपल ब्रक्ष में समस्त देवी देखताओं का बास माना जाता है पीपल ब्रक्ष में भगवान पिश्णुमा लक्ष्मी जी का बास माना जाता है और माना जाता है कि पितर प्रक्ष में पितर लोग से जब पितर धरती पर आते हैं तो पीपल प्रक्ष में ही पास करते हैं इसलिए इस नारियल को आपको पीपल प्रक्ष पर ले जाना है पीपल प्रक्ष के पास आप जमीन में एक गठा खोदें ध्यान रखें आपको पीपल ब्रक्ष से थोड़ा दूर गर्ठा खोदना है जिससे पीपल ब्रक्ष को कोई भी नुकसान ना पहुँचे गर्ठा खोदने के बाद आप इस नार्यल को गठे में दबा दे नार्यल को जमीन में दवाते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको नार्यल खड़ा करते हुए ही जमीन में दवाना है और नार्यल का कटा हुआ हिस्सा उपर की तरफ होना चाहिए साथ ही नारियल को जमीन में इस तरह रखें कि उसका थोड़ा सा हिस्सा बाहर की तरफ दिखाई दे दोस्तों इस बात का भी ध्यान रखें कि लाल रंग के धागे से आपको नारियल को बहुत कसकर यानि कि टाइटली नहीं बानना है थोड़ा धीला ही आपको धागे से नारियल को बानना है नारियल दवाने के बाद आप नारियल के पास एक मिट्टे के पात्र में पानी भर कर भी रखते हैं नारियल दवाते समय पानी भर कर रखते समय आप पित्रों का ध्यान करते रहें ओम नमो भगवते वासु देवाय मंतर का मनही मनजा करते रहें नारियल दबा कर पानी रखने के बाद अब आप पित्रों का ध्यान करें और उनका आवाहन करें यह नारियल चीटियों के लिए रखा जाता है शाद के दिन में चीटियों को भोजन कराना बहुत जडूरी होता है चीटि अगनी तत्व का प्रतीक मानी जाती है चीटियों को इस तरहें भोजन खिलाने से पित्रों का आशिरवात प्राप्त होता है पीपल ब्रक्ष पर पित्रों का बास्वाना जाता है इसलिए पित्रों को प्रसंद कहिने के लिए चीतियों को भोजन पीपल प्रक्ष के पास ही रखा जाता है। चीतियों के लिए रखा गया ये भोजन लंबे समय तक चलता है। इससे पित्र भी लंबे समय तक प्रसंद और त्रप्त होते हैं। चीतियों के लिए इस प्रकार भोजन रखने के बाद आप पित्रों से जाने अंजाने में की गई सभी गल्तियों के शमा अवश्य ही मांगें। दोस्तों इस उपाय को कैने से पित्र तप्त और प्रसंद होते हैं। पित्रों का आशिरवाद प्राप्त होता है और पित्र दोष से मुक्ति मिलती है इस उपाय को आपको पित्र पक्ष में केवल एक बार ही करना है आप अपने पित्रों की आत्मा की शांती और पसंदा के लिए पित्र दोष से मुक्ति पाने के लिए इस उपाय को पित्र करें जिस से भेर भी इसका लाप उठा सके हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फूर वचिंग राधी राधी